इस फिल्म में हम देखेंगे कि कैसे एक 85 लड़की अपने भाई को अपने साथ सोने के लिए सड्यूस करती है और इस लड़की ने अपने भाई से एक राज भी चुपाया होता है और ये राज क्या होता है हम इस वीडियो में देखेंगे फिल्म की शुरुआत में हम देखते हैं मार्क को जो 16 साल का होता है और अपने दोस्तों के साथ पार्टी करता है पार्टी करने के बाद मार्क अपनी एक दोस के साथ इंटिमेट भी होने वाला होता है पर वो लड़की उसे रोग देती है यानि फिल्म के शुरुआत में ही बंदे का कट जाता है इसके बाद मार्क सभी संसकारी लड़कों की तरह घर जाकर पौन देखता है और रात में हिलाने के बाद सो जाता है अगले दिन मार्क की मौम उसे जगाती है और उसे बताती है कि उसके अंकल आज उन लोगों से मिलने आने आने वाले है बाद में मार्क के अंकल अपनी होने वाली वाइब जीना के साथ उनके घर पर आते है जीना असल में रशिया से आती है जब वो सब लोग एक साथ बैट कर लंच कर रहे होते है तब मार्क का ध्यान बार-बार जीना के ब्रेस्ट पर ही जाता है बाद में मार्क की सिस्टर मार्क को बताती है कि कैसे सब का ध्यान ब एक शादी हो चुकी होती है और उसकी पहली शादी से उसकी एक बेटी भी होती है जिसे लाने के लिए जीना वापस रशिया जाती है कुछ दिनों के बाद वो सब लोग जीना और उसकी बेटी को लेने के लिए एरपोर्ट पर जाते हैं वहाँ पर मार्क मिलता है जीना की बे तब नताशा उससे पूस्तिये कि तुम अपने रूम में क्या क्या करते हो। नताशा कहती है कि मेरी मॉम बहुत घटिया औरत है, वो बहुत से आदमियों के साथ कर शुकी है और मैंने उसे बहुत से आदमियों के साथ करते हुए देखा भी है। नताशा बहुत अलग लड़की है, वो हमेशा अकेले रहती है, इसलिए अगर नताशा उससे गुस्सा हो जाए तो मार्क को बुरा नहीं मानना चाहिए। इसके बाद जीना नताशा को बुलाती है और उनके बीच किसी बात का जगड़ा चल रहोता है। इसलिए नताशा गुस्से में वहाँ से चली जाती है, तब मार्क भी उसके पीछे जाता है। बाहर में नताशा मार्क को बताती है कि वो अपनी मॉम की तरफ देखना भी नीचाती है, वो अपनी मॉम से बहुत नफरत करती है। उसकी मॉम ने उसे यहाँ पर लाकर उसकी लाइफ बरबात कर दिया। इसके बाद मार्क उसे अपने दोस रूफस के घर में लेकर जाता है, और उससे मिलने के बाद नताशा बस उसी के बारे में पूस्ती रहती है। तब मार्क नताशा को बताता है कि रूफस अकेला रहता है क्योंकि इसके पेरेंट्स दूसरे देश में घूमने गए हैं। इसके बाद वो लोग एक साथ लंच करते हैं और म्यूजिक भी सुनते हैं। मार्क नताशा को उसके घर तक छोड़ देता है और नताशा उससे कहती है कि कल मैं तुम्हारे घर आऊंगी। फिर हम देखते है कि अगले दिन नताशा मार्क से मिलने पहुच जाती है। वो लोग कुछ दिर बैट कर बाते करते हैं और मार्क उसे बताता है कि वो कौन सी बुक पढ़ रहा है इसके बाद वो लोग साइक्लिंग करने बाहर जाते हैं फिर हम देखते हैं कि मार्क अपने दोस्तों के साथ मिलकर मेरुवाना यानि की गांजा बेशता है और इस बारे म को भी अपने साथ स्मोक करवाता है फिर नताशा मार्क की परमेशन को लेकर उसके लैप्टॉप को शुरू करती है पर तबी लैप्टॉप में अचानक से पॉन वीडियो शुरू हो जाती है जो मार्क बं करना भूल गया था और ये देखकर नताशा को बड़ा मजा आता है तबी नताशा लैप्टॉप को लेकर मार्क के पास आती है और उसे कहती है कि मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहती हूँ फिर नताशा उसे अपनी खुद की न्यूट फोटोस दिखाती है और बताती है कि वो खुद भी पौन वीडियोस बनाती है नताशा उसे पूसती है क और वो लोग वही पर मार्क के रूम में intimate होते हैं नताशा मार्क को बताती है कि वो 12 साल की थी तब से वो ये काम कर रही है क्योंकि उसे इसके अच्छे पैसे मिल जाते है नताशा उससे कहती है कि उसकी मॉम को भी इस बारे में पता चल गया था उसकी मॉम ने उसे कुछ कहा तो नहीं पर वो नताशा के कमाय हुए पैसो के पीछे पढ़ गए थी इसलिए नताशा को ये सब काम बंद करना पड़ा और तबी से उन लोगों के बीच कुछ भी सही नहीं चल रहा इसके बाद मार्क और नताशा एक दूसरे के साथ और भी ज़दा टाइम स्पेंट करने लगते हैं यहाँ तक कि वो दोनों एक दूसरे के साथ नहाते भी है और भी ज़दा इंटिमेट होते हैं और मार्क उसे पसंद भी करने लगता है मार्क उसे अपनी दोस्तों के साथ पार्टी करने लेकर जाता है और उसे पूरा शहर भी गुमाता है कुछ ताइम के बाद मार्क के अंकल और जीना बाहर में गुमने जाते है इसलिए नताशा मार्क के घर में ही रुकी होती है रात में नताशा उसे गुड़नाइट बेबी मेसेज सेंट करती है और कुछ दिर के बाद उसी के रूम में चली आती है क्योंकि वो कहती है कि उसे नीन नहीं आ रही नताशा और मार्क बाहर में गुमने जाते है तब नताशा उसे कहती है कि मुझे तुमारे घर में रहना बहुत अच्छा लगता है काश की मैं यहाँ पर अपनी पूरी जिंदगी रह सकती मार्क उसे कहता है कि तुम जब चाओ यहाँ पर रहने आ सकती हो नताशा उसे बताती है कि उसकी मॉम मार्क के अंकल को धोका दे रही है और अभी भी उसका नताशा के डैट के साथ अफैर चल रहा है नताशा कहती है कि मैंने तुमारे अंकल को सब कुछ बता दिया पर फिर भी तुमारे अंकल ने मुझे पर भरोसा नहीं किया और मेरी मॉम की जूटी बातों में आकर मुझे जूटा समझने लगे इसके बाद जीना और मार्क के अंकल वापस रह जाते है और नताशा को अपने साथ चलने कहते है पर नताशा उनके साथ नहीं जाती है और कहती है कि मुझे यही पर रहना है मुझे यहाँ अच्छा लगता है तब Zina उसे कहती है कि मुझे पता है कि तुम्हें ये जगा क्योँ पसंद है और मुझे ये भी पता है कि तुम इस लड़के के साथ क्या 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 करती हो ये सुनते बराबर Natashya को बहुत गुसाता है और वो जीना को मारने लगती है मर biz Mark के डैड उसे रोक देते है फिर नताशा को जीना के साथ वापस जाना ही पढ़ता है अगले दिन Mark उसे मिलने जाता है तब जीना उसे कहती है कि इसमें तुम्हारी कोई गलती ने ये सब नताशा की गलती है वो तो जवान आदमियों के साथ भी सोती है और तुम तो बस अभी छोटे बच्चे हो जीना मार्क को कहती है कि तुम यहाँ से चले जाओ और उसे नताशे से मिलने भी नहीं देती है और दर्वाज़ा बंद कर देती है कुछ टाइम के बाद नताशा देर रात को मार्क के घर में अपना पूरा सामान लेकर पहुँच जाती है और उसे कहती है कि वो फ्लोरिडा के लिए निकलने वाली है और क्या मार्क भी उसके साथ चलना चाहेंगा नताशा कहती है कि जीना और मार्क के अंकल की बीच की शादी तूट चुकी है मेरी मॉम ने तुमारे अंकल को छोड़ दिया है और ये सब मेरी वज़े से हुआ है क्योंकि मैं जान बुचकर तुमारे अंकल के साथ सोई थी ताकि उन दोनों के भी जगड़ा हो जाए और वो लोग एक दूसरे से अलग हो जाए क्योंकि मैं अपनी मॉम के हाथों तुमारे अंकल की लाइफ को बरबाद होते नहीं देखना चाहती थी उसकी बाते पूरी होने के बाद मार्क उसे अपने घर में लेकर जाता है और उसे रात बर वहाँ पर रुकने देता है सुबा होते बराबर मार्क उसे अपनी बचाय हुए पैसे देता है ताकि वो अच्छे से जा सके फिर नताशा सुबा सुबा ही अपना सामान लेकर वहाँ से चली जाती है मार्क की फैमिली के लोग परिशान हो रहे होती है कि कैसे उसके अंकल ने अचानक से अपनी शादी तोड़ दी क्योंकि उन लोगों को सजबाद का कुछ पता ही नी होता और मार्क भी उन्हें कुछ नहीं बताता मार्क का दोस रूफस उसे बार-बार कॉल करता है पर मार्क उसके कॉल उठाता ही नहीं कुछ दिनों के बाद मार्क अपने दोस रूफस के घर पर जाता है और देखता है कि नताशा उसके दोस के घर में ही रहने चली गई है रूफस उससे कहता है कि मैंने तुम्हें यही बताने के लिए कितने बार कॉल गिया पर तुमने मेरा कॉल उठाया ही नहीं रूफस उससे कहता है कि नताशा मेरे पास सेव रहेंगी तबी नताशा वहाँ पर आती है और मार्क को गुस्से से देखती है तब मार्क गुस्सा हो कर वहाँ से चले जाता है और अपने घर वापस लोट जाता है क्योंकि वो समझ जाता है कि उसका फिर एक बार कट चुका है और ये फिल्म यही पर end हो जाती है